एक लड़की की दुख भरी प्यार की कहानी, एक लड़की थी, बहुत ही खूबसूरत, जितनी वह सुन्दर थी, उतनी ही इमानदार, ना किसी से जूट बोलना, ना किसी से फाल्तू की बाते करना, बस अपने काम से काम रखना, उसी क्लास में एक लड़का था, वह मन ही, मन उससे बहुत प्यार करता था, लड़का अकसर उसके छोटे मोटे काम कर, दिया करता था, बदले में जब लड़की मुस्करा कर थेंक्यू, कहती थी, तो लड़की की खुशी की सीमा, नहीं रहती थी, एक बार की बात है, दोनों लोग साथ साथ, घर जा रहे थे, तब ही ज ऐसे में बारिश से बचने के लिए दोनों एक, दूसरे के बेहद करीब आ गए, लड़की को इतने करीब पाकर लड़का, अपने जजबतों पर काबू न रख सका, उसके लड़की को प्रजोज कर दिया, लड़की भी मन ही मन उसको चाहती थी, इसलिए वह भी राजी हो ग उसे देखकर लड़की नाराजगी से बोली, तुम इतनी देर से क्यूं आए, मेरी तो जान ही निकल गई थी, ये सुनकर लड़का बोला, जाने मन, मैं तुमसे दूर कहां गया था, मैं तो तुम्हारे दिल में ही रहता हूँ, तुम्हें यकीन नहों तो अपने दिल से बैठे, बाते कर रहे थें, लड़की पेर के सहारे बैठी थी अयर लड़का, उसकी गोद में सर रख कर लेटा हुआ था, तभी लड़की बोली, जानू, अब तुम्हारी जुदाई मुझ से बरदाश्ट नहीं होती, तुम्हारे बिना एक पल भी मुझे सौ साल के बराब लगता है, तुम मुझ से शादी कर लो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी, लड़की ने जट से लड़की के मूँ पर अपना हाथ रख दिया और बोला, मेरी जान, ऐसी, बात मत किया, करो, अगर तुम्ही कुछ हो गया, तो मैं कैसे, जिन्दा रहूंगा, फिर वो कुछ सोचता ह हुआ बोला, तुम, चिन्ता मत करो, मैं जल्दी अपने घर वालों से बात करूंगा, धीरे धीरे काफी समय बीत गया, एक दिन की बात है, दोनों लोग उसी पेर के नीचे बैठे हुए थे, उस समय लड़के का चेहरा उतरा हुआ था, लड़की के पूछने पर वह रुआ असा होकर, बोला, जान, मैंने अपने घर वालों को बहुत समझाया, पर वे हमारी शादी के लिए तैयार नहीं है, उन्होंने मेरी शादी कहीं और पक्की कर दी, है, ये सुनकर लड़की का कलेजा फट, पड़ा, उसका मन हुआ कि वह जोर जोर से रोए, लेकिन उसने, लड़का धीरे, से बाला, वैसे अगर तुम चाहो, तो अब से, हम एक अच्छे दोस्त रह सकते हैं, लड़की ये सुनकर जोर जोर से रोने लगी, लड़के ने उसे समझाया और फिर दोनों, लोग रोते हुए अपने अपने घर चले गए, देखते ही देखते लड़के क शादी का दिन, आ गया, लड़के को यकीन था कि उसकी शादी में, उसकी दोस्त जरूर आएगी, पर ऐसा नहीं, हुआ, हाँ, लड़की का भेजा हुआ एक, गिफ्ट पैक उसे जरूर मिला, लड़की ने कांपते होंथों से उसे खोला, उसे, देखते ही वह बेहोश हो ग अगल, अपना दिल तो, लेते जा वरना अपनी पतनी को क्या देगा, दोस्तों हमारी जिन्दगी का सबसे खुबसुरत, एहसास प्यार ही है, जो हमको आपको हर किसी को होता है, पर क्या हम उसको अपना पाते हैं कभी, हम गलत तो कभी साथी गलत दोनो, सही तो घरवाले ग शेर और सबस्क्राइब, तरना ना भूले, धन्यबाद